के Acer motherboard H110 D4-M1 में restart हो रहा है, डिस्प्ले नहीं आ रहा है, बार बार ऐसा कर रहा है, restart and restart again. तो आपको यह की solution है, इसमें कर सकते हो, जैसे VRM section में आप देख सकते हो, यहां पर कुछ IC लगे होते हैं, इनको अच्छे से clean करिए, जैसे V-Core IC बोलते हैं और कुछ PWM Circuit के IC होते हैं इनको चेक करिए और CMOS को एक बार reset करिए recovery mode पे यहां से swap करके यहां पे लगाईए और यह से analyzer card लगाईए और इसमें देखे रीशेट नहीं बन रहा होगा तो आपका reset बन जाएगा कुछ time drive होने के बाद आप on करेंगे ऐसे trigger देंगे तो यहां पर LED चल जाएगी और एक बीप आएगा और display भी इस तरह से आपर देखने को मिल जाएगा यह जानकारी कैसा लगा हमें जरूर बताईए मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में